अजीज तलबा आज से मुस्लिम में इन्शा अल्ला दो बाप का दर्स होगा पहला है बाप नमबर बाइस बाब ब्यान अन्नव लायद खुद जन्नी इल्ल्ल्मूमिनून यह से मुस्लिम किताब ओल्लिमान का बाब नमबर बाइस है बाबु बयाने अन्नु लाहिद खुदू जन्नत इल्यल्मूमिनों वान्न महबतल मूमिनीन मिनल इमान वान्न इफशा असलाम सबब ले खुसूलिहा बयान इस बात का कि जन्नत में सिर्फ मूमिनीन दाखिल होंगे नमबर एक, दूसरी बात, मूमिनीन से महबत करना ये भी इमान का जूस है और तीसरी बात, सलाम को फैलाना महबत के हसूल का सबब है महबत के हासिल होने का जरिया है तो इस बाब में बताया गया है कि जन्नत में मूमिनीन ही दाखिल होंगे इसलिए कि गुरान करीम का एक अटल फैसला है जिसका जिकर कई बार हो जुका है कि अल्लह ताला ने फर्माया है कि इन्नलाह ला इखफरु यूशरका भी वैखफरु मा दून जालिक ले मैं ये शाओ अल्लह ताला इस जर्म को नहीं माफ कर सकता कि उसके साथ शिर्क किया जाए शिर्क के लावा और दूसरे जर्म को दूसरी खताओं को अल्लह ताला चाहे तो माफ कर सकता है तो इसलिए ये कहा गया कि जन्नत में सिर्फ मुमनीन दाखिल होगे मुमनीन का मतलब यह है कि जिनका अकीदा दुरुस्त हो यानि जो जो शक्स अल्लह को मानता हो रसूल को मानता हो और भी जितने ये इतिकादी उमूर है उन सारी चीज़ों को मानता हो तो ऐसे शक्स को मुमन का जाता है तो जन्नत में मुमनीन ही दाखिल होगे ये मुमनीन मुश्रिक के मुखबले में बला गया और मुमिनीन में भी या तो मुमिनीन जन्नत में पहले पहल दाफल हो जाएंगे अगर सेहत अकीदा के साथ उनकी नेकियां ज्यादा हैं बुराईयां कम हैं और अगर सेहत अकीदा के साथ उनकी बुराईयां ज्यादा हैं नेकियां कम हैं तो असहाब मासी को यनि गुनाहों के मुर्तकिबीन को अल्लह ताला जहन्नम में दाखिल करेगा और बाद में निकालेगा और मुमिनीं की तीसरी किस्म ये है कि जिनकी नेकियां और बुराईयां बराबर हों तो इनको मकाम आराफ में रखा जाएगा और आखिर में उनको भी जन्नत में दाखिल किया जाएगा तो बहराल मुमिनी जन्नत पे दाखिल होगे बहराल चाहे पहले पहल या बाद में देखे हदीस है गाद एमा मुस्ली रहम उल्ला हद्दसना अभू वक्र अभी शहिबा गाला हद्दसना अभू मौविया उवकीन अनिलामश अनभी सालिह अनभी हुरेरा गाला रसुल्ला अभी शहिए लिए लोगो तुम जन्नत पे दाखिल नहीं हो सकते हाँ तक की एमान ले आओ और तुम्हारा एमान मुकमन नहीं हो सकता यहां तक की आपस में महब्बत करो क्या मैं तुम्हें इसी बात न बताओं कि जब उसको कर दोगे तो तहाब अब तुम्हारा एक दूसरे के एक दूसरे से महब्बत करने लगोगे वो क्या है अफ्शु स्सलाम अमेनकुम अपने दर्मयान सलाम को फैला हो मजभ इसलाम में सलाम करने की तो तरीका है उसमें अमनु सलाम दी की दौा है किसी भी मजभ में इस तरे से सलाम करने की दौा नहीं है आगी एक रवायत है बिमसले हदी से अभी मौविया औवकीन इससर यह सरत भी इससरत का मतन है उसी तरह से सहिए बसमे वाल्लजी नफसी बेड़ी कसम का अधाफा किया गया है तो ताक्ट के लिए इसके बाद बाव नंबर तेस है बाबो बयान अनद्दीन अनसीह इस बात का में क्टीन खैरखाही का नाम है ये अरभी ज़ून में जो लफ़ नसीछा है बहुत ही मा incompानेदार लफ़ है उर्दू जबान में इसकी सही तर्जमानी नहीं हो सकती है कोई श्क्त किसी के साथ अच्छा मामला करे उर्दू में खैरखाही कहते है लफ्ज नसीयत या तो माखूज है नसार रज्ञ रसमुह से जब कोई आदमी किसी प्षट हुए कपड़े को रफू करता है, सिलाई करता है उसको भी अनसिया कहते है या या ये माखूज है नसात जब कोई आदमी शेहत को मूम से अलग करे उसको बोलते हैं नसात असला तो जिस तरह से कपड़े की रुफुगरी करने वाला या शेद को मौम से अलब करने वाला जिस होश्यारी और जिस जहानत से और जिस तोजों से काम करता है तो यही चीज़ होती है खैरखाई में भी यहीं खैरखाई में कोई शक्स इखलास के साथ किसी के साथ अच्छा सुरू करता है और ऐसा सुरू करता है कि जिसमें कोई मिलावट नहीं होती है तो बाब उबयाने अन्न दीन अन्नसीहा यह रिवायत है उपकादल इमा मुस्रू रहें मुल्लाद अच्छा मुम्मद बन अबाद मक्की और अच्छा सुरू करता है इन अमर अच्छा अन्न इल्काद अन्बीका और अरजवत अन्यूस्कत अन्यूस्कत अन्यूस्ट रजल अन्तमीमिन अन्तमीमिद्दारी अन्न अन्यूस्ट अन्नसीहा यह सुफियान कहते हैं कि मैंने सोहल से कहा कि बेशक अम्र अन्यूस्ट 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 जिसको सुना है मेरे बाप ने, तो कोई मुजाका तो नहीं है, यानि काका ने अपने तुम्हारे बाप से रवायत किये है, वो मेरे इस दोस्ते शाम में सुम्मा हत्तसना सुफियान, फिर मुस्यब्यान के असुफवान ने सुहल से अताज अबन हजीद से, अन्तमीमित तारी कि अल्ला आप ने फरमाया, अद्दिन वन्नसिया, दिन खेरखाई का नाम है, मैंने का किस के लिए? का कि अल्ला के लिए, उसके किताब के लिए, उसके रसूल के लिए, अईम मुस्लिमीन के लिए, आम लोगों के लिए, तो अल्ला के लिए खेरखाई है कि आज में अल्ला के तोहित का खेल हो आदमी किताब के तिलाव जिए किह उस पर עम करे रसूizar के साथ घьяर्खाई है की रसुल के इमान लाए रसूर के आकाम के अमल करे अवैमे मुस्लिमन के साथ घर घुआ है की आदमी मुसल्मानों को चुक्काम के खिलाप बगावत न करे उनकी मदद करें और आम लोग उनके साथ खेर खाई है कि उनके साथ अच्छा सुलूप करें आगे की रवायत है इस सनद से भी उही रवायत है आगे एक सनद और है आगे की रवायत है ये अब तक की रवायत तमीं दारी सी थी आगे की रवायत जरी अब ने बजली से रवायत है देखिए काल मा मुस्रूर रही मुल्ला हद दसना सु अब वक्र अभी शेबा कारा दसना सु अब्दल्ला इबन हुमेर वब अब उस्माइल इसमाइल इबन अभी खालिद अनकैसिन अनजरीरिन जरीर कहते हैं बायात रसुल्ला इसलिम अला इकामत इस्तला वईताइज जरीर की तालुक से रवायत है जकात देने पर और हर मुसल्मान के साथ खेरखाई करने पर आगे की रवायत भी इसी सनद से है इसी सनद से जरीर की तालुक से रवायत है उसमें सिर्फ इतना है बायात बन्बी अला अलनुसल कुल मुस्लिम और आखरी अधिस है ये अधिसना सुरेज बन यूनुस काला याकुब अधिसना हुशेम अन सेयार अन श्चाबी अन जरीर काला अधिसना सेयार ये इमाम मुस्लिम के उस्ताज है सुरेज बन यूनुस और याकुब दौरकी ये दो रवायत करते हैं ये हुशेम से हुशेम रवायत करते हैं सेयार से सेयार रवायत करते हैं शावी से शावी रवायत करते है जरीर से जरीर कहते है कि मैंने बैच्छ के अलागत रस humility रसूल से सुनने पर याक्तात करने पर तो आपने मुझे नसे की कि आधिसी मतताता तुम जहां तक ताकत रख सको यहां सनद में एक इल्मी लतीफा ये हुशेन नामी रावी दरसल मुदलिस है यहां अपने शेख वहजफ कर दिया करते हैं और मुदलिस रावी अगर रवायत करें अन के साथ तो उसकी रवायत जहिए बनी जाती है तो पहली सनद में है यह हद्दसना सुरैज इबन यूनुस वयाकुब दोरकी काला हद्दसना हुशेम अन सयार यह हुशेम रवायत करते हैं सयार से तो हुशेम जो की मुदलिस रावी हैं और इन्हों ने अन से रवायत किया है तो मुदलिस रावी की रवायत अन के जरीया कमज़र होती है इसलिए इमाम मुस्ली में अदाफा कर दिया है कि याकुब में अबने रवायत में कहा है हद्दसना सयार यहीं सुरैज ने तो अन कहा है लेकिन हद्दसना याकुब दोरकी काला हद्दसना हुशेम कालह अप्दसना सःयार यानि खुशेम ने का कि हमसे बि 노ाजी कि मैं उद्धि से भायत बारतEMें गुशेम का स्मा सियार से थापित है इसलिए बिया काला अप्दसना स्यार तो खुशेम मुद्लिस रावी है और उनोंने कहा है अन्सियार और मुदलिस जब अन कहे तो उससे इस्तिला नहीं किया जाता इल्ला है कि उसका सिमा सावी तो दूसरी जहद से तो इमाम मुस्मुर रह्म उल्ला ने अपनी हदिस रवायत की है दो शेख से एक सुरेज एक याकूब तो सुरेज ने तो कहा है मगर याकूब ने कहा है तो इमाम मुस्मुर रह्म उल्ला ने अपनी दून उस्ताज की रवायात की इखतलाफ को बताया है कि सुरेज ने कहा है तो इसमें हुशे मुदलिस रावी है तो मालूमोता रवायत जईफ है लेकिन याकूब दोरकी ने रवायत की याकूब दोरकी काला दसना हुशेम काला दसना सैयार तो कोई दूसी जहद से हुशेम का सैयार से समांथ थाभी थैं इसी बात को बताने कि लिए म 550 आ elevenे काहिर आखिके दिया